तो गाइज़ मैं लेकर के आ गया हूँ फिर से एक न्यू वीडियो। अगर आप इस तरह का स्टेटस वीडियो बनाना चाहते हैं तो इस वीडियो को ज़रूर लास्ट तक पूरा देखें और अगर आपको वीडियो अच्छा लगे तो वीडियो को लाइक करें और चैनल को सब्सक्राइब करें। तो चलिए वीडियो को स्टार्ट करते हैं। तो गाइज़ मैं आ गया हूँ अपनी KineMaster की स्क्रीन पर। तो चलिए वीडियो को स्टार्ट करते हैं। सबसे पहले क्रिएट न्यू पर क्लिक कर देना और जो फर्स्ट जो रेशियो दिखाई दे रही है सिक्सटीन पॉइंट नाइन की, उस पर उसको सिलेक्ट करके नेक्स्ट पर टैप कर देना है और Images में जा करके एक Black Screen इमेज को सिलेक्ट कर लेना है और जितना कर आपका स्टेटस है उसको उसी हिसाब से आप एडजस्ट कर सकते हैं। तो इसके बाद एक इमेज को मैं यहाँ पर इंपोर्ट करूँगा, जिस इमेज का मैं लिंक डिस्क्रिप्शन बॉक्स में दे दूँगा, वहाँ से आपने डाउनलोड करके जहाँ पर आपकी डाउनलोड होगी वहाँ से आपने इंपोर्ट कर लेना है। तो मैं इस वीडियो इस इमेज को यहाँ पर इंपोर्ट कर लेता हूँ और इसको जो है अपनी वीडियो के हिसाब से इसको एडजस्ट कर लेता हूँ। उसके बाद एक वीडियो को इंपोर्ट करना है जिसका लिंक मैं आपको डिस्क्रिप्शन बॉक्स में दे दूँगा, आपने वहाँ से जा कर के उसको जो है डाउनलोड कर लेना है। तो और ये रही मेरी वीडियो जिसको मैं यहाँ पर ले आया हूँ और इस वीडियो जैसे ही इंपोर्ट हो जाती है उसके बाद आपने ब्लेंडिंग्स में जाना है, ब्लेंडिंग ऑप्शन मिल जाएगी। ब्लेंडिंग के बाद आपने स्क्रीन पर क्लिक करना है और इसको थोड़ा सा छोटा करके थोड़ा सा नीचे ले आना है और उसके बाद ओके पर टैप कर देना है। उसके बाद यहाँ पर वॉल्यूम में जाकर के इसकी वॉल्यूम को म्यूट कर देना है। इसमें एक बैकग्राउंड म्यूज़िक है जिसके म्यूट करने के बाद जो वो नहीं सुनाई देगा। और इसके बाद लेयर्स में जा कर के जो एक लिरिक्स वीडियो है जिसका लिंक मैं आपको डिस्क्रिप्शन बॉक्स में दे दूंगा, या फिर आपके पास अगर कोई और अच्छा सा वीडियो है तो आप वो भी आप इसमें लगा सकते हैं। जैसे ही यहाँ पर ये वीडियो आ गई तो आपने ब्लेंडिंग स्क्रीन पर जाना है और ब्लेंडिंग्स पर जा कर के स्क्रीन पर टैप करके इसको ओके कर देना है और इसको थोड़ा सा हम ऊपर कर लेंगे और थोड़ा सा इसको जो है बड़ा कर लेंगे। इसके ये इसके ऊपर रहना चाहिए तब ताकि ये देखने में जो है अच्छा लगे। उसके बाद आपने जो है टेक्स्ट पर टैप कर देना और टेक्स्ट पर टैप करने के बाद यहाँ पर जो है कोई भी इमोजी लगा देना है, जैसे कि मैं यहाँ पर कोई भी इमोजी लगा देता हूँ और लगभग मेरी वीडियो बन ही गई है तो इसको थोड़ा बहुत एडजस्ट कर लेता हूँ। इसके बाद जो है इसको प्ले करके मैं आपको दिखा देता हूँ। ये जैसे कि आप देख सकते हैं।